हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Tips N Tricks में। Startreasure नाम लेते से ही आंखों के सामने Gold Coins की बारिश होने लगती है। आ, Startreasure जो है अभी तक कई लोगों के लिए एक रहस्य बना हुआ है। इसलिए मेरे कई फ्रेंड्स ने मुझसे पूछा आ, कि जब Gold Coins के लिए हम लोगों को इतना तरसना पड़ रहा है, डेली टास्क में दो Gold Coins आ जाएं, आ, इसको देखकर ही जो हमारी आंखों में चमक आ जाती है, तो Startreasure की जब लाखों Gold Coins जब देखते हैं कि लोग लाखों Gold Coins बना रहे हैं, तो जायज़ सी बात है कि हर व्यक्ति के मन में एक क्रेज़ आता है कि क्या है ये, आ, क्या हम भी इससे Gold Coins बना सकते हैं, लाखों ना सही सौ, दो सौ, हज़ार तो बना ही सकते हैं। तो आ, यही चीज़ है, आ, इसी क्रेज़ के कारण कई मेरे फ्रेंड्स ने मुझसे पूछा और उसी के कारण मैंने ये video जो है इनिशिएट किया है। तो सबसे पहले मैं आपको आ, अपने ट्रेजर गुरु से मिलवाना चाहूँगी, जिनसे मैंने ये जाना कि आखिर ट्रेजर क्या है और थोड़ा बहुत जो भी खेलना सीखी हूँ वो उन्हीं के कारण सीखी हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको उनकी आईडी दिखाती हूँ। तो हाँ जी, गैथम सर जो हैं वो मेरे ट्रेजर गुरु हैं और इनसे जो भी चीज़ें सीखी मैंने और समझी वो चीज़ें अभी आपको स्टार्टिंग लेवल पे थोड़ा बहुत शेयर कर रही हूँ, जिससे कि आप लोग जो हैं ट्रे, ट्रेजर जो है थोड़ा बहुत खेलना स्टार्ट करें, क्योंकि ये जो चीज़ है ये एक्सपीरियंस बेस्ड है। तो आप लोग जैसे ही इसमें एंटर करेंगे और इसको थोड़ा टाइम देंगे तो डेफिनेटली जो है आप लोग इसमें सक्सेस पा जाएंगे और यही हमारा एम है इस video को बनाने का। होप इस video की हेल्प से आप लोग एटलीस्ट ट्रेजर के बारे में जो भी बेस बेसिक जानकारियाँ आपको चाहिए वो सब चीज़ें जान जाएंगे और डेफिनेटली आप इसको खेलने लायक तो हो ही जाएंगे। इस video को ध्यान से देखिएगा बिना स्किप किए और आ, कोशिश करूँगी कि मेरा जो अगला video Startreasure से रिलेटेड आए आ, वो अभी इतनी जल्दी तो नहीं आएगा, बट इसको आप थोड़ा टाइम दें, ट्रेजर को भी टाइम दें और मुझे भी थोड़ा टाइम दें। आ, और इसके लिए मेरा एक एम रहेगा कि जब मेरे इस video पर 2000 लगभग व्यूज़ आ जाएं और कम से कम 250 लाइक्स आप लोग दें, और वो तभी हो पाएगा जब आप इसको video को शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें। ये मेरा एम है एक्चुअली, क्योंकि ये ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा और ये जो है एक जनरल यूज़र के लिए है, Starmaker के जनरल यूज़र के लिए, तो हर एक जनरल यूज़र इस चीज़ का फ़ायदा उठा सके, यही मेरे video का एम है। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाइए और जब मेरा जो क्राइटेरिया है वो कंप्लीट होगा तो कोशिश करूँगी कि आपके लिए Startreasure का एक थोड़ा ट्रिकी video ज़रूर लेकर आऊँ आपके लिए अपने गुरु के सहयोग से, ताकि आप लोगों का भी इसमें अधिक से अधिक बेनिफिट हो सके। तो अभी शुरू करते हैं video.
तो मैं आपको अपने पार्टी रूम में ले आई हूँ। अब आप लोग यहाँ नीचे देख रहे हैं थ्री लाइंस जहाँ हमको दिखाई देती हैं, ये देखिए यहाँ थ्री लाइंस दिखाई देती हैं, इसको हमको क्लिक करना है। इसको क्लिक करके मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ देखिए आपको Startreasure नज़र आ रहा है, आ, इसी के अंदर हमको एंटर करना है। पर उसके पहले मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ, क्योंकि कई लोगों को ये प्रॉब्लम आएगी और इसलिए मैं आपको कहना चाहती हूँ कि वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। हर एक बात को आ, मैं जो भी बता रही हूँ यहाँ बेसिक चीज़ें हैं और बारीकी से आप उसको सुनिएगा। यदि आप इसको स्टार्ट करने वाले हैं, आप लोगों ने नहीं देखा है, इसके बारे में कुछ जानते नहीं हैं, तो ये मेरा वीडियो आपको बहुत काम आने वाला है। तो विदाउट स्किपिंग आप ध्यान से देखिएगा। अब सबसे पहले ये बता रही हूँ कि यदि आपकी आईडी में Startreasure इस तरीके से यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है तो दैट मीन्स कि आपकी आईडी में आपने कभी भी रिचार्ज नहीं किया। अब रिचार्ज दो तरीके से हो सकता है, आ, मतलब मनी वाला रिचार्ज तो मैंने भी कभी नहीं किया और ना ही मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप करिए। आ, मैं आपको बस यही बोलना चाह रही हूँ, यदि आप रिचार्ज करते हैं मनी वाला भी जो आप करते हैं फ़ोन पे वगैरह से, तो आप यदि करते हैं तो आपने यदि मिनिमम पचास साठ रुपये का रिचार्ज करा हुआ होगा। ये मेरे फ्रेंड्स ने मुझे बताया है कि पचास रुपये तक का यदि आप रिचार्ज करते हैं तो जो है आपके इसमें Startreasure ओपन हो जाता है, यदि नहीं हुआ है तो। अदरवाइज़ मेरी आईडी में कैसे ओपन हुआ, आपके पास जो भी डायमंड्स जो होते हैं, तो लगभग यदि आप 500 डायमंड्स अभी तक आपकी आईडी से एक्सचेंज कर चुके हैं तो डेफिनेटली जो है, ये तो मैं मैक्सिमम बता रही हूँ, मुझे मिनिमम नहीं मालूम, हो सकता है थ्री फिफ्टी थ्री हंड्रेड समथिंग पर भी ओपन हो जाए, बट जो मिनिमम है और जो मैंने फीडबैक दिया था StarMaker पर जब मेरा Startreasure ओपन नहीं हुआ था आईडी पर, तो उनका जो रिप्लाई आया था वो था कि मिनिमम आपको डॉलर फाइव तक का रिचार्ज करना होगा, तभी आपकी आईडी में Startreasure जो है ओपन होगा। तो I suggest कि आप लोग आपके इसमें डायमंड्स हों और आपने एक्सचेंज किए हों और नहीं किए हैं तो आप एक्सचेंज करिएगा। और जो है 500 डायमंड्स जब आप एक्सचेंज कर लेंगे लगभग, तो जो है आपके इसमें Startreasure जो है ओपन कर देगा StarMaker। और हाँ, डायमंड्स एक्सचेंज करने से पहले ये ज़रूर आपको बता दूं कि मैंने अभी इसके पहले ही थोड़े दो तीन वीडियो पहले ही आपको एक वीडियो बनाया था कि उसी इवेंट के आने पर आप लोग जो है अपने डायमंड्स एक्सचेंज करें, तो प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर वो वीडियो देखेगा। आपकी सुविधा के लिए आ, मैं उसके डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूँगी, तो ज़रूर देखिएगा वो वीडियो और तभी डायमंड्स आप एक्सचेंज करें तो आपको डबल फ़ायदा होगा Gold Coins का और उन्हें आप यूज़ कर सकते हैं Startreasure में। आ, तो अब Startreasure में एंटर करते हैं और मैं आपको आ, उसके बारे में कुछ बताती हूँ। तो Startreasure में जब हमने एंटर किया तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देता है। अब सबसे पहले इसमें इंट्रोडक्टरी चीज़ें आती हैं, तो आ, सबसे पहले आपको दिख ही रहा है थर्टी सेकंड्स, मतलब आपको जो बेट लगाने का टाइम दिया होता है वो थर्टी सेकंड्स ही होता है। आ, बहुत जल्दी जल्दी आपको सोचना होता है और फटाफट आपको बेट लगानी होती है।
अब बेट वो सब मैं आगे बताती हूँ आपको। अभी नेक्स्ट करते हैं और इसमें देखिए ये जो है इस तरीके से आपको अमाउंट डालना होता है, आपके पास कितने कॉइन्स है उस पर डिपेंड करता है। आप यहाँ अमाउंट डाल के और ये बेट जो है इसको क्लिक करेंगे तो वो जो है आपका बेट लग जाएगा और फिर बाद में पता चलेगा आपको कि आपकी किस्मत किस मोड़ पर है। आगे इसमें ये है कि देखिए इस तरीके से बताया हुआ है कि ये देखिए नाइन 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 कॉइन्स जो हैं मिल गए हैं। तो ये तो हाँ, जो मैंने स्क्रीनशॉट्स भी लगाए हैं तो डेफिनेटली बहुत लोग इसका फ़ायदा उठा रहे हैं। बट ये है कि ऐसा आप बिल्कुल मत समझिएगा वीडियो देखकर कि आप जो है आप भी बस कुछ ही दिनों में बहुत सारे Gold Coins बनाने वाले हैं। उसके लिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। तो इस चीज़ को फॉलो ज़रूर कीजिए। जितनी प्रैक्टिस करेंगे आप, उसको जितना टाइम देंगे तो जो है ट्रेजर आपको डेफिनेटली फ़ायदा ज़रूर पहुंचाएगा। तो अभी बात करते हैं, इसको हटाते हैं यहाँ से और ये आप देख रहे हैं इस तरीके से जो है गेम चलता रहता है। अब मैं पहले आपको इन प्लैनेट्स के बारे में बताती हूँ कि कौन कितनी वर्थ रखता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इन प्लैनेट्स के बारे में। तो अब सबसे पहले आप देखिए कि यहाँ जो पहले छोटे वाले प्लैनेट्स के बारे में बताती हूँ आपको। ये पर्पल है, ये येलो, ये डार्क ग्रीन और ये लाइट ग्रीन, है ना। तो पर्पल, येलो, डार्क ग्रीन और लाइट ग्रीन ये जो है ये फाइव फाइव की वर्थ रखते हैं। दैट मीन्स यदि आपने एक कॉइन की बेट लगाई पर्पल पर और यदि वही प्लैनेट जो है आ गया तो है आपको एक कॉइन के बदले कितने कॉइन्स मिलेंगे, पाँच कॉइन्स मिलेंगे। तो ऐसे ही ये जो चारों प्लेनेट हैं इनके लिए यही चीज़ लागू होगी कि एक कॉइन आपने यदि इन पर लगाया तो आपको पाँच कॉइन्स मिलेंगे। अब बात करते हैं दूसरे प्लैनेट्स के बारे में। तो अब देखिए, अब ये जो है एक, ये जो है फिफ्टीन कॉइन्स वाला है, मतलब फिफ्टीन टाइम्स लिखा है। दैट मीन्स एक कॉइन लगाने पर आपको फिफ्टीन कॉइन्स मिलेंगे, एक कॉइन लगाने पर यहाँ टेन कॉइन्स मिलेंगे। ये ट्वेंटी फाइव है, एक कॉइन लगाने पर आपको ट्वेंटी फाइव टाइम्स जो मिलेगा, मतलब ट्वेंटी फाइव कॉइन्स मिलेंगे और एक कॉइन लगाने पर यहाँ फिफ्टी कॉइन्स मिलेंगे। तो ये तो मैंने अभी आपको प्लैनेट्स के बारे में बताया कि ये प्लैनेट्स किस तरीके से आते हैं। अब कुछ बात करते हैं इनके बारे में कि क्या कैसे करना होता है। तो देखिए, हर व्यक्ति जो है अपनी डिफरेंट टैक्टिक्स यूज़ करता है जब इसमें आते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि हम लोग इतने ज़्यादा कंफर्म हो किसी भी चीज़ को लेके कि नहीं यही प्लेनेट आने वाला है। यदि आप हैं डैम श्योर तो आप एक ही प्लेनेट पर भी अपना बैट लगा सकते हैं और अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। बाकी जो है मैं तो दो तीन चीज़ें करती हूँ, वो आपको भी बता देती हूँ। कभी-कभी मैं सातों आठों प्लेनेट पर भी लगा देती हूँ जब मैं डाउट में होती हूँ। और कभी-कभी जो फॉलो करती हूँ वो ये करती हूँ कि इन चार छोटे प्लैनेट्स में से जिन तीन की मुझे ज़्यादा आशा होती है उन तीनों प्लैनेट पे जो है अपने कॉइन्स लगाती हूँ। और उसके साथ में जो ये है, जैसे ये चार हैं तो हम इन चार को ले सकते हैं पहले।
ये वाले जो चार की बात कर रही हूँ मैं आपको, ये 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 ये, है ना। तो इन चार पर में से कोई से भी तीन जो आपको लग रहा है कि अभी जिस तरीके से चेंज होती हैं वो मैं आपको दिखाती हूँ, तो वो उसको उसके अकॉर्डिंग देख कर आप जो है आप चारों में से किसी तीन को जो सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये दस पंद्रह को आपको लगभग अपने साथ में लेके चलना ही चाहिए क्योंकि ये बीच बीच में आते रहते हैं। तो अभी फ़िलहाल उन चीज़ों पर ज़्यादा बारीकी से बात नहीं करूँगी क्योंकि मैं भी सीख रही हूँ, मैंने भी आपको ये बताया। और मैं चाहती थी कि मेरे फ्रेंड्स भी जो हैं काफ़ी लोगों की ये क्यूरियोसिटी थी कि ट्रेजर है क्या, ट्रेजर में करते क्या हैं, खेलते कैसे हैं, थोड़ा बताइए। तो मैंने सोचा कि जब मैं भी सीख ही रही हूँ तो आप लोग भी मेरे साथ ही सीख लें, इसलिए मैं आपको ये जो है इसके बेसिक्स बता रही हूँ। और मेरे ट्रेजर गुरु से मैंने जो भी सीखा उसके अकॉर्डिंग जो है का, काफ़ी चीज़ें हैं, थोड़ी बहुत मैं आपको डिस्क्राइब करती हूँ। बट फिर से आपसे ये कहूँगी कि ये जो है ट्रेजर अपना जो गेम है पूरा दिन चलता है ये, और पूरे दिन में ये गेम अपना पलटता रहता है। तो किसी एक टैक्टिक को आप नहीं यूज़ कर सकते, किसी टेक्निक, एक पर्टिकुलर टेक्निक को आप यूज़ नहीं कर सकते, आपको भी अपनी टेक्निक्स बदलनी होती हैं ट्रेजर के मुताबिक। तो अभी मैं आपको कुछ चीज़ें बता रही हूँ, उन चीज़ों पर ध्यान दीजिए कि जैसे आपने चार जो छोटे प्लैनेट्स हैं उन चार छोटे प्लैनेट्स पे आपने जो है उसमें से तीन सेलेक्ट कर लिए, आ, कोई भी दस पंद्रह पर लगाया। अब कुछ चीज़ें होती हैं जैसे कि अभी जब आप गेम खेलेंगे तब आप वो चीज़ें समझ पाएंगे कि इनमें चेंजेस होते हैं, आ, कि जब इसके अकॉर्डिंग जैसे मैं आपको पहले बताऊं कि येलो है, लाइट ग्रीन है और जो है पर्पल है, आ, ये लोग फ्रेंडली होते हैं। आ, मतलब आप अक्सर देखेंगे कि पर्पल, येलो और लाइट ग्रीन जो है आसपास आते हैं। जैसे येलो आया तो लाइट ग्रीन आने के चांसेस रहते हैं, या येलो खुद आए या फिर पर्पल आने के चांसेस खुद रहते हैं। और येलो और पर्पल को जो है आपस में फ्रेंड माना जाता है। और दूसरा ये दूसरी चीज़ ये कि जैसे लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन जो है, ये लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन जो है ये फ्रेंडली होते हैं कि लाइट ग्रीन के बाद डार्क ग्रीन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और वैसे ही लाइट ग्रीन येलो के साथ भी फ्रेंडली होता है। तो आ, मतलब ये जो है एक दूसरे के फिलर्स होते हैं कि आप अक्सर देखेंगे कि लाइट ग्रीन या तो लाइट ग्रीन के बाद लाइट ग्रीन ही आएगा, अदरवाइज़ लाइट ग्रीन के बाद येलो और डार्क ग्रीन आने के चांसेस ज़्यादा बढ़ते हैं। अब ये डिपेंड करता है। और उसके बाद जैसे आप दूसरी चीज़ आपको बताऊं कि लाइट ग्रीन और ये जो फिफ्टीन है ये आपस में थोड़े जुड़े हुए होते हैं, है ना। तो इनका रिलेशन होता है कि लाइट ग्रीन के बाद फिफ्टीन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और इसी तरीके से जो है पर्पल और ये जो पिंक है इसका रिलेशन होता है कि पर्पल के बाद पिंक और पिंक के बाद पर्पल आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जो बनते हैं Startreasure के अंदर।
तो मैं आपको अभी तो बेसिकली यही कहूँगी कि आप लोग जब खेलना स्टार्ट करेंगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, आप ऑब्ज़र्व करेंगे। अभी मैं इस वीडियो में बस आपको उसकी ए बी सी डी बताने आई हूँ, आपको ये बताने आई हूँ कि आप Startreasure में कैसे एंट्री आपकी कर सकते हैं, आपको कितने कॉइन्स जो हैं लग सकते हैं, आप एक से दस कॉइन्स के बीच में भी खेल सकते हैं और एक एक कॉइन आप लगाकर। बट ये ज़रूर आपको बताऊंगी कि ये जो है एक से दस यदि आप ऐसी बहुत कम कॉइन्स में खेलते हैं तो आपको जो बेनिफिट्स होते हैं ना वो ज़्यादा नहीं मिलते हैं ना, वो कम मिलेंगे डेफिनेटली। यदि आपको एक पे आपने एक पे तो आप लगा नहीं पाएंगे कि डायरेक्ट आपने एक ही प्लेनेट पे लगा दिया, वो बहुत कम केसेस में होता है जब हम लोग बहुत श्योर होते हैं कि नहीं यही वाला प्लेनेट आएगा, तो उसमें आप लगाएंगे तो उसमें थोड़ा सा फ़ायदा मिल जाता है। अदरवाइज़ हमको कम से कम तीन चार प्लेनेट पे लगाना ही पड़ता है। मान लीजिए एक एक कॉइन आप सब पे लगा रहे हैं और आपने चार कॉइन्स लगाए और फिर आपका आ भी गया प्लेनेट, तो भी आपको कितने मिलेंगे? यदि छोटा प्लेनेट ही आता है तो आपको पाँच मिलेंगे, है ना। यदि दस वाला आ गया तो आपको दस मिलेंगे, थोड़ा सा मुनाफा ज़्यादा। और यदि पंद्रह वाला या पच्चीस या पचास वाला आता है तो थोड़ा मुनाफा ज़्यादा, है ना। तो ये जो चीज़ें हैं उन चीज़ों को थोड़ा ध्यान रखिए कि यदि आप थोड़े से कॉइन्स लेकर हों आपके पास तो बेहतर होता है। यदि सौ दो सौ कॉइन लेकर भी आप खेल रहे हैं तो आप थोड़े से बेनिफिट्स में रहेंगे। तो उस केस में जो है आप थोड़ा जो छोटे प्लैनेट्स हैं उन पर थोड़ा ज़्यादा लगा के और बड़े प्लैनेट्स हैं उन पर थोड़ा कम लगा कर आप खेल सकते हैं। तो इससे पाँच का जो आपका कॉम्बिनेशन है, पाँच छः का कॉम्बिनेशन आप ज़रूर रख सकते हैं। पच्चीस पचास के आने के चांसेस जो होते हैं वो तब बनते हैं जब हमको थोड़ा सा कुछ चीज़ें हैं, बहुत छोटे छोटी चीज़ें हैं, बारीकियां जिस पे ध्यान देना होता है। जब हमको लगता है कि थोड़ा सा गेम पलटने लग गया है और ट्रेजर जो है हमको घुमा रहा है, तो पच्चीस और पचास के आने के चांसेस ब्राइट होते हैं। और दूसरी बात, ये जो मोर लिखा होता है यहाँ ध्यान दीजिए कि यहाँ जो ये मोर लिखा होता है, इसको जब आप ये मोर के आगे एरो पर क्लिक करेंगे तो अभी मैं आपको बताती हूँ। अभी तो मैं आपको यहाँ स्क्रीनशॉट पर समझा रही थी क्योंकि वहाँ ट्रेजर तो चलता रहता है। वहाँ मैं मोर पे ले जाकर आपको ट्रेजर में दिखाती हूँ कि किस तरीके से आप देख सकते हैं कि इसके पहले की हिस्ट्री देखने से आपको बहुत फ़ायदा मिलता है कि कब कौन सा प्लेनेट आया है, कितने टाइम से कोई प्लेनेट नहीं आया है। उस चीज़ पर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है कि अगले जो प्लैनेट्स हैं वो कौन से आने की संभावना है। और ये संभावनाएं सबसे ज़्यादा यदि आप देखें तो ये आप देखिएगा पंद्रह, दस और पच्चीस और पचास वाले के लिए, तो उससे आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आ जाती हैं कि अब ये प्लैनेट्स आने की संभावना ज़्यादा है, तो आप उन पर अपने जो है कॉइन्स लगा सकते हैं, ताकि यदि वो प्लैनेट्स आते हैं तो आपको ज़्यादा मुनाफा देकर जाते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं उन सबको ध्यान में रखते हुए आप लोग काम करिए। अभी मैं आपको ट्रेजर में ले जाके और दिखाती हूँ इस मोर पे ले जाके कि किस तरीके से आपको दिखता है और किस तरीके से आपको देखना चाहिए। तो अब आप देखिए यहाँ आपको दिख रहा है दो ऊपर आप देखिए ध्यान से, ये ध्यान में देना होता है आपको कि अभी ये पांच जो ये हमारी प्रीवियस फाइव चांसेस होते हैं वो यहाँ दिखाई देते हैं और इन पर बहुत कुछ डिपेंड करता है कि अब अगला कौन सा आ सकता है। आप देख रहे हैं दो डार्क ग्रीन, बीच में फिफ्टीन बैठा हुआ है और डार्क ग्रीन लाइट ग्रीन है। अब डार्क ग्रीन लाइट ग्रीन इस तरीके से, तो ये जो चीज़ें हैं आपको देखने को मिलेंगी और आपको चीज़ों से समझ में आएगा कि अब क्या हो सकता है। देखिए अब उन्होंने येलो दिया है। अब मैं आपको मोर पे ले जाती हूँ और वहाँ चल के हम देखते हैं कि एक्चुअली क्या होता है, कैसे होता है। तो ये देखिए मोर पे मैंने क्लिक किया। अब आप मोर पर जब क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब ध्यान दीजिए आप लोग इन चीज़ों पर, ये आपको है सारे प्लैनेट्स यहाँ दिखाई दे रहे हैं और इसके अकॉर्डिंग आप देखना इसके ऊपर की जैसे ही पर्पल है तो ये आपको दिख रहे हैं, ये पर्पल का दिख रहा है, ये टेन का दिख रहा है। तो इस तरीके से जो है आप देख सकते हैं। तो अभी अब मैं आपको बता रही हूँ, ध्यान से देखिए। आप देख रहे हैं कि पर्पल जो है वन ज़ीरो टू ज़ीरो जो राउंड था तब तक आया था और उसके बाद से आप देख रहे हैं नहीं आया पर्पल। फिर आप पिंक देख रहे हैं कि पिंक आपने देखा कि वन ज़ीरो वन सिक्स पर आया हुआ है और उसके बाद जो है टू वन टू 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 और टू थ्री पर राउंड पर आया हुआ है। तो और इसके बाद देखिए पच्चीस, देखिए आप इसको थोड़ा सा नीचे से आप ऐसे स्क्रॉल करके देखिए, आप देख रहे हैं कि ये वन ज़ीरो ज़ीरो सिक्स पर जो है पच्चीस जो है आया था और उसके बाद से अभी तक नहीं आया है। तो इन सब चीज़ों के ब्राइट चांसेस होते हैं। जब आप देख रहे हैं कि इतने टाइम से नहीं आया है और आपको थोड़ा सा गेम में चेंजेस लगते हैं, जैसे डार्क ग्रीन लाइट ग्रीन, पहली चांस डार्क ग्रीन की है, दूसरी लाइट ग्रीन की है, light green yellow, dark green purple, purple yellow, तो ऐसे बहुत सारे कॉम्बिनेशंस होते हैं जो फर्स्ट और लास्ट जो हम फाइव चांसेस हमको दिखाई देते हैं उसमें फर्स्ट और लास्ट क्या है उस पर काफ़ी कुछ डिपेंड करता है और वो आप खेलते खेलते समझ पाएंगे, आ, क्योंकि मैं भी खुद अभी आ, इसकी स्टूडेंट ही हूँ, तो मैं भी आपको एक स्टूडेंट की तरह ही समझा रही हूँ कि मैं जो चीज़ें समझती हूँ वो आप भी समझ पाएँ। धीरे धीरे आप भी समझ जाएंगे, बट इसको थोड़ा टाइम देने की ज़रूरत है ट्रेजर को। अभी आगे बढ़ते हैं, मैं आपको बताती हूँ। देखिए आप देख रहे हैं कि 15 जो है, 15 आप देखिए ये जो दिख रहे हैं आप 1027 और 1024 राउंड पे आया है, है ना, और इस बीच में नहीं आया। अब आप देखिए 50 पर दिखाती हूँ मैं आपको, 50 वाला देखिए आप ध्यान से आ, कि ये जो 50 वाला है आप देख रहे हैं कि अब मैं आपको स्क्रॉल करके दिखाती हूँ इसको कि आपको यहाँ तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। अब आप देखिए कब आया था ये देख लेते हैं हम। फिफ्टी देखिए कितनी देर से नहीं आया हुआ है। देखिए नाइन हंड्रेड एटी एट राउंड पे फिफ्टी आया था और अभी तक one zero three zero round पे हैं हम, अभी तक नहीं आया है। तो इन सब चीज़ों के ब्राइट चांसेस बनते हैं कि अब आएंगे। अब लाइट ग्रीन पर भी आप ध्यान दीजिए, लाइट ग्रीन भी जो है इतने टाइम से नहीं आया था, सिर्फ one zero two five round पे आया, उसके बाद नहीं आया। तो ये सब चीज़ें देखकर आप अंदाज़ लगा सकते हैं। अभी हम बैक जाते हैं और ये सब चीज़ें आप देखकर अंदाज़ लगा सकते हैं कि अब क्या हो सकता है गेम में, क्या ट्विस्टेड ट्विस्ट आ सकते हैं, वो सब चीज़ें आपको ध्यान में देने की होती हैं, है ना। तो इस तरीके से जो है ये आपका ट्रेजर का गेम है, चलता रहता है। तो अभी आपने देखा कि जो 15 है वो आया, तो जैसे डार्क ग्रीन, पहला डार्क ग्रीन और लास्ट जो डार्क ग्रीन था तब जो है ये 15 आया था। तो ऐसे बहुत सारे चांसेस होते हैं, जैसे डार्क ग्रीन, डार्क ग्रीन आपको आगे और पीछे दिखाई दे रहा है तो चांसेस हैं कि आपका ये 15 वाला आने के चांसेस होते हैं, है ना। अब ये जो डार्क ग्रीन और पर्पल है तो भी ये 50 और 25 की तरफ इशारा करता है। कुछ केसेस बन जाते हैं ऐसे कि होता है, अदरवाइज़ डार्क ग्रीन है तो डार्क ग्रीन आने के चांसेस रहते हैं और पर्पल आने के चांसेस होते हैं। तो ऐसे बहुत सारे कॉम्बिनेशंस हैं, पर मैं आपको अभी ये बोलूँगी कि इन सब चीज़ों को आप सुन लीजिए, बट आप समझेंगे तभी जब आप ट्रेजर को खेलना स्टार्ट करेंगे। आप खेलने के पहले आप ऑब्ज़र्व करिए। और एक बात विशेष बोलूँगी जो मेरे ट्रेजर गुरु ने मुझे सिखाई कि आपको इसमें धैर्य रखने की ज़रूरत होती है। यदि आप इसमें पेशेंस खोएंगे, आप थोड़ा सा जीत गए और आपने सोचा कि नहीं अब मैं खेलते जाऊँ खेलते जाऊँ और बिना सोचे समझे आप उसको खेलते जाते हैं किसी बड़े के आने के लालच में कि 25 आ जाए 50 आ जाए, तो आप पूरा जीत कर आप हार सकते हैं। और ऐसा मेरे साथ कई बार हो चुका है कि मैं काफ़ी ऊपर पहुंचकर बिल्कुल ज़ीरो तक आ चुकी हूँ। तो ये चीज़ें जो हैं आप लोग ना करें, इसलिए मैं आपको बोलूँगी कि जो भी करें आप बिल्कुल पेशेंस से करें। और सबसे पहले आपको ऑब्ज़र्व करने की ज़रूरत है। आप ट्रेजर में जाके उसको रोज़ आधा घंटा उसको ऑब्ज़र्व करें कि किस तरीके से जो है ये आती हैं, बेट्स आती हैं, इसके बाद कौन आ रहा है, थोड़ा सा आप नोट डाउन करें उसको। आप नोट डाउन वगैरह जब करेंगे तो आपको काफ़ी सारे आइडियाज़ होंगे कि इन चीज़ों के बाद ये हो रहा है, और उसके बाद आप जो है थोड़ा खेलना स्टार्ट करें। और कई लोगों की किस्मत बहुत ज़ोरदार होती है तो आप हो सकता है बहुत आगे निकल जाएं ट्रेजर में, जैसे हमारे ट्रेजर गुरु हैं, तो वैसे ही आप लोग भी आगे बढ़ सकते हैं। तो अपने कॉइन्स को जो है ये ही अभी स्टार मेकर पर सही तरीका है कि अब आप इससे थोड़े कॉइन्स बना सकते हैं, बट इसके लिए थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। बिना प्रैक्टिस के आप इसमें बिल्कुल ना उतरें, क्योंकि आप 200 से ज़ीरो होने में देर नहीं लगती और यहाँ 200 से 20,000 होने में भी देर नहीं लगती। तो वो जो चीज़ें हैं आप लोगों को आज़माना है। और इन चीज़ों को जो मैंने आपको बताया ये सिर्फ इंट्रोडक्टरी वीडियो है, तो इनको ध्यान से देखिएगा।
अब यदि जैसे आप पर्टिकुलरली किसी
प्लेनेट पर लगाना चाहते हैं बेट, तो आप जो है डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। जैसे मैं बता रही हूँ, जिस भी प्लेनेट पे आपको लगाना हो तो आपने उसको क्लिक किया, उसको क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। आप यहाँ जो भी अमाउंट भरना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके आप जो भी है इसको हटाकर और अपना अमाउंट जो है भर भर सकते हैं, कुछ भी आपको जो करना हो, है ना। तो अभी फ़िलहाल मैंने नहीं लगाया उस पर बेट, तो आप इस तरीके से बेट लगा सकते हैं। और उसमें दूसरा जो भी है कि ये भी बता दूँ आपको कि वन क्लिक बैट जो होता है वो कैसे लगाते हैं वो मैं आपको बताती हूँ करके। ये देखिए यहाँ जहाँ नीचे लिखा है वन क्लिक बैट, मैंने इसको क्लिक किया तो इसमें ये फ़ायदा है आपको कि आप एक साथ यहाँ आपने जैसे जो भी फिल करना है आपको फटाफट आपने फिल किया। जैसे आपने यहाँ जो है अपने कीबोर्ड से फास्ट लिखा थ्री, फिर इस पे इस पे गए, इस तरीके से आप जल्दी जल्दी लगा कर और आप बेट नाउ कर सकते हैं। और ये जो ऑटो बेट है तो ऑटो बेट पे यदि आप वो कर देंगे तो जैसे ही आपकी एक बेट होगी और आपने जितने भी उसमें आ, आ, पहले से ही फीड कर रखे हैं, आ, जितने भी आपको लगाना है कॉइन्स, वो यदि आपने फीड कर रखा है और ऑटो बेट लगाया हुआ है तो वो ऑटोमेटिकली उन प्लेनेट पर बेट लगाता जाएगा आपसे बिना पूछे। बट ऑटो बेट करना नहीं चाहिए बिकॉज़ जो है हम ये सब सोच समझ कर करते हैं, इसलिए ऑटो बेट की गुंजाइश नहीं होती। तो वन क्लिक बेट जो है आप यूज़ कर सकते हैं। और ऐसे आप नॉर्मली आप किसी पर्टिकुलर प्लेनेट के लिए लगाना चाहते हैं तो आप ऐसे इसमें लगा के और यहाँ बेट को क्लिक करेंगे तब आपकी बेट लगेगी। वैसे भी वन क्लिक बेट में भी ऐसे ही है कि आपने सब फिल कर दिए और उसके बाद आपको बेट नाउ करना पड़ेगा। यदि आप नहीं कर पाए जल्दी में तो जो है आपकी बेट नहीं लगेगी, वो रह जाएगी। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा और थर्टी सेकंड्स का ध्यान ज़रूर रखिएगा। और दूसरी एक बात बताना चाहूँगी आपको कि जैसे अभी मैंने एक दो राउंड खेले थे तो आप देखिए कि जो है अकाउंट बैलेंस जो है आपका यहाँ दिखाई देता है, आप देख सकते हैं। ये जैसे अकाउंट बैलेंस जो है ये वन ज़ीरो सेवन अभी मेरा शो कर रहा है, मतलब हमारे पास अभी जितने Gold Coins हैं, है ना। और ये जो टुडेज़ बोनस लिखा हुआ है, तो आज जैसे हम जो भी खेल रहे हैं ट्रेजर में, तो आज के दिन आप जो भी खेलेंगे तो उसमें आप जो भी जीते हैं, है ना। अब वो बात अलग है कि हमने मान लीजिए कि बहुत सारे कॉइन्स लगाए और हम कई बार ऐसा होता है कि हम कम जीतते हैं, हमने कई प्लैनेट्स पे लगाया और जिन प्लैनेट पे कम लगाया था वही प्लैनेट आ गए, तो हम कम जीते हैं तो वो बोनस पॉइंट में तो वो चला ही जाता है, भले ही हम कितने ही पॉइंट्स वहाँ लगा रहे हों। तो ये चीज़ है ध्यान में देने वाली कि हमारा जो बोनस है वो हमको यहाँ दिखाई देता है। बस ये चीज़ है कि वो बोनस जो है हमें यहाँ शो होता है कि हम कितने जो है जीते हैं। और आप ये नीचे देख सकते हैं कि ये जो ये दिख रहे हैं तो इनको देखकर भी आप थोड़ा सा अंदाज़ लगा सकते हैं, बिकॉज़ ये जो दिखाते हैं, ये जो भी बिगेस्ट विनर होते हैं, जैसे पिछले बेट का जो बिगेस्ट विनर है वो ये इस तरीके से दिखाते हैं और ये बताते हैं कि ये किन प्लैनेट्स पर जो है, आप देख सकते हैं यहाँ कि ये बताते हैं कि ये किन प्लैनेट्स पर जो है लगा रहे हैं। तो आप इससे भी थोड़ा सा अंदाज़ लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है कि
यही पूरी तरीके से सही होता है। तो मैं तो यही मानती हूँ और मेरे गुरु भी कहते हैं कि अपनी ही थ्योरी पर चलना चाहिए, अपनी थ्योरी पकड़ कर चलिए, जो आपने स्ट्रैटेजी बनाई है अपने लिए उस पर खेलिए और ट्रेजर को अपने मुताबिक मोड़ने की कोशिश करिए। आपकी दो तीन बैट आपके हाथ से चली भी जाती हैं तो उससे ज़्यादा घबराइए मत, हड़बड़ाइए मत और पेशेंस रखिए और अपनी थ्योरी पर जो आपने सोच समझ कर काम किया हुआ है उसी थ्योरी पर काम करेंगे तो डेफिनेटली जो आगे आने वाली पाँच छः बेट्स हैं वो आपके नाम हो जाएंगी और आपका जितना भी नुकसान है वो आप उससे पूरा कर सकते हैं। ओके,
तो अब देख लीजिए मैंने जो कुछ बेट्स लगाई थी वो दिखा रही हूँ आपको। तो अभी तो मैं एक पर्टिकुलर जो अपने प्लैनेट्स हैं उनको टैप कर करके ही बेट लगा रही हूँ। और नीचे आपको जहाँ बेट अमाउंट लिखा होता है, नीचे आप देख रहे हैं वहाँ आपको दिखता है कि आपने कौन-कौन से प्लैनेट पर बेट लगाई है, है ना। तो अभी जैसे मैंने ये पांच प्लैनेट पर लगाई बेट और फिर देखिए तो इस तरीके से जैसे ये टेन आया है ना, तो यदि आपने फाइव सिक्स कॉइन्स लगाए हैं और टेन आया तो ये एक पर्टिकुलर बेट में मेरा ट्वेंटी फाइव आया था। तो मैंने कुछ आपको क्लिप्स दिखाए हैं कि इस तरीके से बेट लगाते हैं और ऊपर आप देख रहे हैं कि वो पांचों जो प्लैनेट्स हमको दिखते हैं मोर के पास में, वो बताते हैं हमको कि पिछले कौन से आए थे, तो उसके अकॉर्डिंग हम कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ जो पच्चीस है वो हर एक चांस के बाद अल्टरनेट आया है, ऐसा बहुत रेयर केस में होता है। तो इस तरीके से जो है आप सोच समझ कर बेट लगा सकते हैं और कभी आपका जो है आ, सही आ गया तो देखिए ये पिंक आया तो ये टेन मिला मुझे। तो ऐसे जो है आप लोग बेट जो है अपना आ, सोच सकते हैं और इस तरीके से जो है आपकी बेट है आप लगा सकते हैं। अब बस लास्ट में एक चीज़ और बताना चाहूँगी आपको आ, कि जब आप जब बेट लगा रहे हैं, आप देख रहे हैं यहाँ आ, कई उस पे प्लैनेट्स पे बीच बीच में हॉट लिखा हुआ आ रहा है, तो उस हॉट का क्या मतलब है? उस हॉट का ये सेंस है कि उस प्लैनेट पर अधिकतम जो है जो जितने लोग भी खेल रहे हैं ट्रेजर वो लोग ज़्यादा लगा रहे हैं। तो कई बार उससे भी आपको आइडिया मिल जाता है कि इस पर बेट लगाने से जो है आ, आ, हो सकता है चांसेस, और ऐसा फिफ्टी सिक्सटी परसेंट हो जाता है। और ऐसा भी नहीं है कि वो फेल नहीं होता है, कई बार फेल भी हो जाता है जो हॉट पे आता है। हाँ, बट ये है कि कई बार आपको हेल्प कर जाता है वो, तो आप ये चीज़ों को भी माइंड में जो है रख सकते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye all, take care, have a nice day, keep singing, keep shining, stay musical with me.